क्या आप भी चाहते हैं आपके नींबू के पौधे पे इसी तरीके से अनकाउंटेबल नींबू आए? तो आज मैं आपको दो fertilizer और तीन ऐसी केयर बताने वाली हूँ जिससे नींबू के पौधे में फूल की क्वांटिटी भी बढ़ेगी, वो फूल नींबू में कन्वर्ट होंगे, झड़ेंगे नहीं और साथ ही साथ plant की जो ग्रोथ होती है वो भी बहुत बुशी हो जाएगी। तो ये कौन से fertilizer हैं और कौन सी केयर करनी है, आज हम इसी टॉपिक पे बात करेंगे। तो देरी ना करते हुए चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? love forgardening में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। अगर आप अपने घर में नींबू लगाना चाहते हैं तो सबसे पहले तो नर्सरी से आप एक हेल्दी और बढ़िया नींबू का plant लाइए और जब उसमें कोई एक आध नींबू लगा हो तो ही खरीदिए। ऐसा ना हो कि माली ने बोल दिया कि ये नींबू का पौधा है और आप उठा लाए, उसमें एक भी नींबू नहीं लगा है। फिर क्या होता है, अगर नींबू नहीं लगा है तो उस नींबू को आने में कभी-कभी बहुत टाइम लग जाता है। कुछ ऐसे Plants होते हैं जो सीड से ग्रो किए जाते हैं, तो ऐसे में फ्रूट्स आने में थोड़ा टाइम ज़्यादा लगता है। तो आप जब भी नींबू का पौधा नर्सरी से खरीदें, उसमें एक दो नींबू पहले से ही लगे हों तभी उसे खरीदें। और अगर आप बारह मासी लेते हैं तो वो ज़्यादा अच्छा होता है, क्योंकि बारह मासी में क्या होता है ना कि पूरे साल नींबू आते हैं। नींबू के पौधे को फुल सनलाइट चाहिए, पूरे दिन की धूप अगर आप देंगे उसे तो फिर उसकी ग्रोथ बहुत अच्छी होगी। तो अगर आपके यहाँ पूरे दिन की धूप आती है, कोई ऐसी जगह है, तो फिर आप नींबू का पौधा खरीद लीजिए, आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। नींबू के पौधे में कभी ओवर वाटर नहीं होना चाहिए, खासकर जब उसमें फूल आ रहे हों तो मिट्टी में ना बहुत ज़्यादा नमी रहती है तो उसे दिक्कत होती है। अब आप जैसे इस plant की मिट्टी को देखिए, मैंने इसे रात में पानी दिया था और plant में अभी देखिए मिट्टी जो है उसमें नमी तो है पर वो सौगी नहीं है। तो जब आप वेल ड्रेन सॉइल देंगे तो मिट्टी में कभी सौगीपन आएगा ही नहीं। जैसे ही आप पानी देंगे वो मिट्टी अच्छे से सोख लेगी और एक्स्ट्रा पानी को ड्रेनेज होल से बाहर निकाल देगी। तो जैसे मैंने कल रात को पानी दिया था और मिट्टी अभी आपको हल्की सी गीली दिख रही होगी, तो अभी मैं इसको फिर पानी नहीं दूंगी जब तक कि ऊपरी लेयर की जो मिट्टी है वो अच्छे से सूख ना जाए। जब मुझे ऊपर वाली मिट्टी की जो लेयर है वो सूखी हुई दिखेगी तो ही पानी देना है, क्योंकि क्या होता है अगर आप बार बार पानी देते रहेंगे और मिट्टी नहीं सूखेगी तो फिर क्या होगा, ये जो नींबू आप देख रहे हैं ये नींबू में कन्वर्ट नहीं होंगे और बहुत जल्दी नींबू झड़ना शुरू कर देंगे। अगर आपके नींबू छोटे-छोटे से हैं, फूल से वो फल में कन्वर्ट हो गए हैं, तो भी वो ड्रॉप कर देगा plant, क्योंकि ज़्यादा पानी से ये प्रॉब्लम बहुत आती है। जब भी फूल खिल रहे हों या फिर नींबू बहुत छोटे हों, उस समय तो पानी का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। मिट्टी जब सूख जाए तो ही पानी देना है, ओवर वाटर बिल्कुल भूल के भी नहीं करना है।
ये देखिए, ये मेरा पुराना वीडियो है plant का, जब इसमें बहुत सारे फूल खिले थे। मैंने इसकी कटिंग प्रूनिंग की थी। कटिंग प्रूनिंग के बाद इसमें बहुत क्वांटिटी में फूल आए थे और फूल आने के समय पे फिर आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, नाइट्रोजन रिच fertilizer नहीं देना है। जब एक बार नींबू के पौधे में फूल आ गए हैं तो अब आपको इसे पोटेशियम रिच fertilizer देना है या फिर ऐसे fertilizer देने हैं जैसे फूल जो खिल रहे हैं वो जल्दी से नींबू में कन्वर्ट हो, झड़े ना। अगर आपने नाइट्रोजन रिच fertilizer दिया तो क्या होगा, plant फ्लावरिंग को छोड़ के और फ्रूटिंग को छोड़ के ग्रोथ में अपना काम शुरू कर देगा, वो नई नई ब्रांचेस निकालना शुरू कर देगा। पर अभी वहाँ पे हमें ब्रांचेस की ज़रूरत नहीं है, तो इसलिए नाइट्रोजन रिच fertilizer हमें स्टॉप कर देना है जैसे ही पौधे में फूल आने शुरू हो जाएं। और इस समय पे इंसेक्टिसाइड का स्प्रे बिल्कुल भी ना करें, आ, मतलब केमिकल स्प्रे और ऑर्गेनिक स्प्रे आप कर सकते हैं, क्योंकि जब फूल आते हैं तो इसमें चींटियां बहुत ज़्यादा आती हैं और हनी बीज का आना भी बहुत ज़रूरी है। अगर आपने केमिकल स्प्रे किया तो हनी बीज नहीं आएंगी और फिर क्या होगा, जो आपके फूल हैं वो नींबू में कन्वर्ट नहीं होंगे। तो इसलिए केमिकल स्प्रे तो बिल्कुल भी भूल के ना करिएगा। अब उस समय fertilizer कौन सा देना है वो मैं आपको बताती हूँ, जिससे कि इस समय आपने वीडियो में जो देखा है नींबू मेरे पौधे में कितना सारा आया हुआ है, वो इसी fertilizer की वजह से है। तो जब नींबू छोटे-छोटे से थे और कुछ फूल खिल रहे थे उस समय मैंने जो fertilizer दिया था, अब मैं आपको वो बताने जा रही हूँ। उसके लिए मैंने सबसे पहले ऊपरी लेयर पे जितनी घास वगैरह थी वो सब रिमूव कर दी थी और मिट्टी की गुड़ाई की थी। देखिए, गुड़ाई तो वैसे भी आपको पंद्रह दिन में एक बार कर देनी चाहिए। गुड़ाई करने से क्या होता है, जब हम रेगुलर पौधे को पानी देते हैं तो जो ऊपर वाली मिट्टी की लेयर होती है वो बहुत हार्ड हो जाती है, जमना शुरू कर देती है। ऐसे में जो भी हम पानी या fertilizer देते हैं वो बहुत टाइम लग जाता है plant तक की जो जड़ें हैं वहाँ तक पहुँचने में। तो इसलिए ऊपरी लेयर की गुड़ाई करना बहुत ज़रूरी है, वहाँ की मिट्टी को लूज रखना बहुत ज़रूरी होता है। तो इसीलिए समय समय पे एक बार आप पंद्रह दिन में एक बार या बीस दिन में गुड़ाई ज़रूर करें, ये plant के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। अब हमने जब मिट्टी की अच्छे से गुड़ाई कर दी है तो फिर जितनी भी लूज मिट्टी है उसको हम स्टेम के नज़दीक कर देंगे। और स्टेम के नज़दीक करने से क्या होगा, जो fertilizer हम देंगे वो बहुत ही अच्छे से plant की जड़ों को मिलेगा और उसके बाद वो सेफ भी रहेगा जब हम उसे मिट्टी से कवर कर देंगे। तो जब मैंने अच्छे से गुड़ाई करके मिट्टी को स्टेम के नज़दीक कर दिया तो अब मैं यहाँ पे कुछ fertilizer देने जा रही हूँ, जिसमें सबसे पहले मैं जो यूज़ कर रही हूँ वो है नीम की खली। नीम की खली बहुत ज़रूरी होती है और ये वो fertilizer है जो आप हर महीने दे सकते हैं अपने पौधे को, चाहे वो कोई भी पौधा हो, ए टू जेड हर तरीके के पौधे को। जैसे हम गोबर की खाद या वर्मी कंपोस्ट देते हैं, सेम हम नीम खली भी दे सकते हैं। ये मिट्टी के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद होती है, पौधे के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद होती है। तो मैंने यहाँ पे एक बड़ा चम्मच नीम की खली का इस्तेमाल किया है। इसके बाद जो मैं दूसरा fertilizer दे रही हूँ ये है ऑर्गेनिक पोटाश।
ऑर्गेनिक पोटाश का यहाँ पे दो तरीके से बहुत महत्वपूर्ण रोल है। सबसे पहले तो ये जो फूल हमारे plant में खिले हैं, इसको बहुत ही ज़्यादा क्वांटिटी में खिलाएगी, जैसे फूलों की क्वांटिटी ज़्यादा हो जाएगी। उसके बाद जो नींबू हमारे लगेंगे plant पे, उस नींबू का साइज़ भी बड़ा करेगी। और ऑर्गेनिक पोटाश का इस्तेमाल करिएगा, क्योंकि ये हमारे यूज़ की चीज़ है जिसको हम खाते हैं। तो मैं नहीं चाहती कि केमिकल हम लोग खाएँ, क्योंकि मार्केट से तो हम जो खरीद रहे हैं वो केमिकल है ही। पर अगर हम अपने घर पे कोई चीज़ ग्रो कर रहे हैं जिसको हम खाने में यूज़ करेंगे, तो ऐसी चीज़ों को कम से कम घर पे जो ग्रो की जा रही है उनमें तो केमिकल नहीं डालना चाहिए। तो इसीलिए घर के जो आपके फ्रूट्स के या वेजिटेबल्स के plant हैं उनमें केमिकल का स्प्रे बिल्कुल भी ना करें। ऑर्गेनिक पोटाश आपको लोकल नर्सरी पे भी मिल जाएगा और ऑनलाइन भी इजीली मिल जाएगा। तो आप बिल्कुल टेंशन ना लें कि ये कहाँ से मिलेगा। ऑनलाइन ऑर्गेनिक पोटाश के नाम से सर्च करिए आप, आपको इजीली अवेलेबल हो जाएगा। मैंने तो नर्सरी से खरीदा है, हमारे यहाँ इजीली मिल जाता है। अब क्या किया है, मैंने दो बड़ा चम्मच पोटाश लिया है। उसके बाद फिर मैंने इन सभी खादों को मिट्टी से कवर कर दिया है। कवर करना भी बहुत ज़रूरी है। अब यहाँ पे हम पानी देंगे, पर पानी देने से पहले भी मैंने इसमें दो चीज़ें मिलाई हैं। सबसे पहले तो जो मैंने यूज़ किया है ये है सी वीड का लिक्विड fertilizer. ये बहुत फ़ायदेमंद होता है। आपके पास जाइम है तो आप जाइम भी यूज़ कर सकते हैं। मेरे पास दोनों हैं, तो जब मुझे जो आ, सामने दिख जाता है मैं वही दे देती हूँ। इसके बाद मैंने आधा चम्मच यहाँ पे आयरन डस्ट का इस्तेमाल किया है। देखिए इसको ध्यान से सुनिएगा, आयरन डस्ट हमें तभी यूज़ करना है जब हमारे नींबू के पौधे पे फूल हों। फूल के समय पे इसको डालने से क्या होगा कि जो नींबू में फूल खिले हैं वो झड़ेंगे नहीं। ये नींबू के फूलों को plant में टिके रहने देता है, झड़ने से बचाता है। इससे फिर क्या होगा कि जो हमारे फूल है वो नींबू में कन्वर्ट हो जाएंगे। और बाकी सी वीड आप महीने में एक बार यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद इसे अच्छे से मिक्स कर दीजिए और मिक्स करने के बाद आप अपने नींबू के पौधे में डाल दीजिए। ध्यान रखिए, जब भी आप इस तरीके से लिक्विड fertilizer या फिर कोई भी सॉलिड fertilizer पौधे को दे रहे हैं तो उस समय ओवर वाटर बिल्कुल भी ना करें। मतलब पौधे को इतना ही पानी दें कि मिट्टी सोख ले, ड्रेनेज होल से पानी बाहर ना निकले, क्योंकि अगर ड्रेनेज होल से पानी बाहर निकला तो हमारा fertilizer भी उसके साथ बाहर निकल जाएगा। और इस fertilizer को देने के बाद अब आप मेरे नींबू के पौधे का रिजल्ट देख सकते हैं, कितने ही ज़्यादा नींबू लगे हैं। ऐसा नहीं है कि वो फूल के बाद मेरे plant में ग्रोथ नहीं हुई, बहुत सारी ग्रोथ भी हुई है। आप देखिए plant की ग्रोथ भी है, प्लस उसमें नींबू भी है, दोनों ही चीज़ मतलब ग्रो हुई है। हालांकि मैंने इसमें नाइट्रोजन रिच fertilizer नहीं डाला था, लेकिन क्योंकि बरसात का मौसम है, बारिश खूब हो रही है, तो बरसात के पानी में भी अच्छा खासा नाइट्रोजन plant को मिल जाता है। तो इस वजह से इसमें देखिए नींबू भी हैं और plant की ग्रोथ भी बहुत अच्छी हो रही है। अब जैसे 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 इस नींबू का साइज़ बढ़ेगा, फिर इसका कुछ दिनों बाद नींबू का जो कलर है वो ग्रीन से येलो होना शुरू हो जाएगा।
तो वो सारी डिटेल भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। अगर आप नींबू के पौधे की कटिंग प्रूनिंग करना चाहते हैं तो उसके लिए जो बेस्ट समय होता है वो होता है फरवरी मार्च का। तो अगर आप अपने पौधे को कटिंग प्रूनिंग करना चाहते हैं, उसको एक शेप देना चाहते हैं, तो फरवरी मार्च के मौसम में बेझिझक आप कटिंग कर सकते हैं। बरसात में भी कर सकते हैं, पर उस समय क्या होता है ना कि नींबू के plant में फ्रूटिंग का टाइम होता है, तो जब पौधे में नींबू लगे हुए हैं तो आप फिर कटिंग प्रूनिंग नहीं कर सकते। तो इसीलिए वो फरवरी मार्च का मौसम बेस्ट होता है, उस समय आप इसकी कटिंग प्रूनिंग रिपोर्टिंग कर सकते हैं। मैंने भी अपने plant की की थी कटिंग प्रूनिंग रिपोर्टिंग, और वो वीडियो भी आप लोग के साथ शेयर किया था। अगर आपने नहीं देखा है तो आप मेरे फरवरी मार्च वाले सेक्शन में जाके और वीडियो देख सकते हैं, पूरी डिटेल इन्फॉर्मेशन मैंने दी थी। तो नींबू के पौधे से संबंधित सारी जानकारी बता दी है। इसके बाद भी कोई क्वेश्चन कंफ्यूजन है तो आप कमेंट कर सकते हैं। कैसा लगा मेरा आज का ये वीडियो मुझे ज़रूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।